नमस्कार प्रियदर्शकों तो हाजिर हुए हैं बड़ी ख़वर के साथ तो हिमाच प्रदेश में तीन जगा बादल फटने की घटना सामने आई है जिसके कारण कई लोग लापता हो चुके हैं बड़ी दर्दना ख़वर ये रहने वाली है क्या ख़वर है पूरी जानकारी आपके समक्स जरूर साजा करेंगे तो आगे बढ़ने से पहले हिमाच प्रदेश की ताज़ा खवरों को जानने के लिए करीपया चनल को अभी सब्सक्राइब करें तो हिमाचल के निर्मंड मंडी और कुलू में बादल फटने से तबाही 40 लापता एक शब मिला स्कूल बन हिमाचल प्रदेश में बारिश ने तबाही मचाई हुई है कुलू के निर्मंड बलोक, कुलू के मलाना और मंडी जिले में बादल फटे हैं बादल फटने से बहरी तबाही मची है कई मकान, स्कूल और अस्पताल क्षाति ग्रस्त हो गए है तीन जगों पर करीब 40 लोग लापता हो गए है, मंडी में एक शम मिला है, यहां 35 लोग सुरक्षित बचाए गई है बादल फटने की घटना के बाद मंडी के पद्धर के सभी स्कूल और शिक्षन संसान आज बंद कर दिये गए हैं, डीसी ने आदेश जारी किये है वही मंडी के थल्टू खोड में आधी राद बादल फटने से तबाही मच गई यहां मकान डहने की सूचना है सडक कनेक्टिवीटी भी ठप हो गई है, मौके के लिए SDRF समेत अन्यटी में रवाना हो गई थल्टू खोड पंचाईद प्रधान कलीराम ने बताया कि तेरंग और राजबन गाउ में बादल फटने की घटना हुई है घटना में कई लोग लापता है, तीन घर भ़ने की सूचना है जानकारी मिली है कि पद्धर उपमंडल के थल्टू खोड में बादल फटने की घटना में नो लोग लापता है एक शब रामत किया गया है जबकि 35 सुरक्षित है, मंडी जिला प्रशाष ने रेस्क्यू के लिए एरफोर्स को अलाड किया है मदद की जुरूरत होने पर सेवाएं ली जाएंगी एंडी आरेफ को भी मदद का निवेदन किया गया है इसके लाबा शिमला कुलू सीमा पर बादल फटने से तबाही मची है, कई मकान, स्कूल और अस्पताल कि शतिगरस्त हो गए है कई लोगों के लापता होने की खबर है, राहा तेवं बचाव कारेच लाए गये है मोके के लिए SDRF की टीम रवाना हो गई है, जानकारी के नुसार कुलू के निर्मन इलाके में बादल फटा है, इससे भारी नुकसान हुआ है, 19 लोगों के लापता होने की खबर है तो बड़ी खबर ये रही कि हिमाचल के निर्मन मंडे और कुलू में बादल फटने से भ्यांकर तबाही हुई है, जिसके कान 40 लोग लापता बताए जा रहे हैं, वहीं स्कूल भी बंद कर दिये गए है तो अभी के लिए ये रही बड़ी खबर, तो प्रदेश की ताजा खबरों को जानने के लिए क्रीपिया चनको अभी सब्सक्राइब करें, धन्यवाद जैहिंद जैहिमाचल